Hey guys, very sweet good morning to all. कैसे हैं सभी? आई होप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस देखिए, SSC JE के 2022 के प्रिपरेशन में आपके लिए एक मील का पत्थर लेके आया हूं। यहाँ पे SSC JE के लिए 10 मिनट कॉन्सेप्ट में स्पेशल कॉन्सेप्ट। जी हाँ दोस्तों, आपको मैं यहाँ पे मज़ेदार और बिंदास कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा SSC JE 2022 के लिए। तो इधर उधर की बातें ना करते हुए एक अच्छी सी मॉर्निंग पे अच्छी सी शुरुआत करते हैं आपके लिए। और आज हम लोग यहाँ पे क्या पढ़ेंगे, के वी सॉरी के सी एल जो है आपका, के सी एल के बारे में पढ़ेंगे, किरचॉफ करंट लॉ, जिसके ऊपर SSC JE में एटलीस्ट आपके जो दो क्वेश्चंस हैं वो आपके आने ही आने होते हैं किरचॉफ करंट लॉ के ऊपर। तो सबसे पहले देखिए जो किरचॉफ करंट लॉ है, ये किरचॉफ करंट लॉ कहता क्या है ना, तो यहाँ पे ये क्या कहता है देखिए, बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये क्या होगा कि इट इज डिफाइंड, ये कहाँ पे डिफाइंड होगा, it is defined at node, यानी कि किसी भी नोड के ऊपर क्या होगा, ये डिफाइंड होगा। नोड क्या होता है, जहां पे आपकी कुछ इनकमिंग ब्रांचेस हो, आ, कि कुछ आपकी आउटगोइंग ब्रांचेस हो। अब यहाँ पे देखिए जो नोड है ना, नोड आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है हमारा सिंपल नोड और दूसरा होता है हमारा प्रिंसिपल नोड होता है हमारा, ठीक है, प्रिंसिपल नोड। अब क्या होता है सिंपल नोड और प्रिंसिपल नोड। सिंपल नोड आपका दो वो होता है जहां पे हमारी कितनी हो, सिर्फ दो ब्रांचेस हो आपकी, दो ब्रांच हो आपकी, सिंपल नोड होगा। और यहाँ पे आपकी दो, आपकी जो प्रिंसिपल नोड होगा वो कौन सा होगा, जिसमें एटलीस्ट आपकी दो से ज़्यादा इनकमिंग या फिर आउटगोइंग ब्रांच हो, that is known as simple node and principal node. तो यहाँ से हमें क्या कॉन्सेप्ट पता चला कि कहाँ पे डिफाइंड है हमारा, किसी भी नोड के ऊपर जो केसीएल है वो डिफाइंड है। केसीएल की अगर मैं यहाँ पे डेफिनेशन की बात करूँ तो केसीएल की जो डेफिनेशन है वो क्या कहती है, ये आपका डेफिनेशन कहेगा यहाँ पे कि सर ऐसा है कि जो केसीएल है, केसीएल बताता है कि आपका एट एनी टाइम टी दो एल्जेब्रिक सम होता है, आप लिख लेना इसमें नोट करके लिख लो, at any time t, at any time t the algebraic sum of current, the algebraic sum of current at node is equal to zero. या फिर जो केसीएल की जो सेकंड डेफिनेशन है वो क्या कहती है कि किसी भी नोड के ऊपर, मान लीजिए ये हमारा क्या है, ये नोड है आपका, तो इस नोड के ऊपर जो सम है आपका, sum, sum of incoming, sum of incoming current आपका जो है क्या होता है यहाँ पे, सम ऑफ इनकमिंग करंट, यानी कि जितना इस नोड के ऊपर आ रहा है वो किसके इक्वल होता है, सम ऑफ आउटगोइंग करंट के इक्वल होता है। तो केसीएल यहाँ पे देखिए दोनों ही चीज़ों को जस्टिफाई करता है, आउटगोइंग करंट। तो या आप ऐसे कह सकते हैं कि किसी भी नोड के ऊपर जो ब्रांच लीविंग करंट उनका अलजेब्रिक सम क्या होता है, जीरो होता है, या फिर किसी भी नोड के ऊपर जितना आपका यहाँ पे जो इनकमिंग करंट है वो किसके इक्वल होगा, आउटगोइंग करंट के इक्वल होगा। नाउ लेट मी एक्सप्लेन यहाँ पे किस तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे मान लीजिए ये मैंने कोई भी नोड ले लिया, ठीक है, ये हमारा नोड है जिसपे यहाँ पे I one और आई टू क्या है आपके इनकमिंग ब्रांचेस हैं, ठीक है। और यहाँ पे इसके करस्पॉन्डिंग मैंने क्या ले लिया, यहाँ पे आपकी और ब्रांचेस ले ली जो कि कैसी हैं आपकी आउटगोइंग ब्रांचेस हैं आपके, ठीक है। सो लेट इट बी, ये आपका आई थ्री हो गया, ये आपका आई फोर हो गया और ये क्या हो गया हमारा आई फाइव हो गया आपका, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए जो KCL है आपका, KCL आपका क्या कहेगा, KCL सिंपल कहेगा कि किसी भी नोड के ऊपर, है ना, किसी भी नोड के ऊपर जितना भी करंट आ रहा है, आने वाला सम किसके इक्वल होगा, जाने वाले सम के इक्वल होगा। तो इट मीन्स दैट यहाँ पे जो आपका I1 और I2 ये कैसा है देखो, इनकमिंग करंट है, इसका सम किसके इक्वल होगा, I3 I4 plus I5 के इक्वल होगा कि नहीं होगा, से यस और नो। तो यहाँ पे इनकमिंग करंट का सम किसके इक्वल होगा, आउटगोइंग के इक्वल होगा। अब देखिए सेम इक्वेशन को आप ऐसे लिख सकते हैं कि जो आपका इनकमिंग करंट है ना, इनकमिंग करंट को आपको कैसे लेना है, माइनस में लेना है, और जो आउटगोइंग करंट है उसको पॉजिटिव में लेना है। ये कोई यूनिवर्सल लॉ नहीं है, एक क्या है आपका KCL का रेफरेंस है, आप इसका उल्टा भी कर सकते हैं। इनकमिंग को अगर पॉजिटिव ले रहे हैं तो आउटगोइंग को नेगेटिव लेना पड़ेगा, तभी जो आपका एल्जेब्रिक सम है नोड के ऊपर क्या आएगा, जीरो आएगा। तो यहाँ पे जो इनकमिंग करंट है, इनकमिंग करंट को आपको माइनस में लेना है तो क्या हो जाएगा, minus I one minus I two, और आउटगोइंग को पॉजिटिव में लेना है तो ये क्या हो जाएगा, I three I four I five, और इसका जो सम होगा वो किसके इक्वल होगा, हमेशा जीरो के इक्वल होगा। तो यहाँ तक तो देखो आप लोग पढ़ते आए होंगे। अब मैं यहाँ पे कुछ आपको अच्छा सा सिखाता हूँ। तो गाइस देखो यहाँ पे जो आपका करंट है आई, करंट आई क्या होता है बताओ मुझे। करंट आई होता है D Q by D T, that is a flow of charge with respect to time T. अब यहाँ पे देखिए इफ अगर यहाँ पे मैं वैल्यू रख दूं, यहाँ पे इस वाली इक्वेशन में ना, इस वाली इक्वेशन में अगर मैं यहाँ पे वैल्यू रख दूं तो यहाँ पे ये वाला क्या आ जाएगा हमारे पास में, देखिए D Q one upon D T plus D Q two upon D T, और यहाँ से क्या आ जाएगा आपका ये D Q three divided by D T plus D Q four divided by D T, और ये क्या आ जाएगा plus D Q five divided by D T, ये आपका आ जाएगा। ये आ गया यहाँ से। अब यहाँ से देखिए यहाँ तक सबको क्लियर है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे मान लीजिए इफ अगर आपका d अपॉन डी टी क्या है आपका कांस्टेंट है, d upon D T is your constant, अगर d अपॉन डी टी हमारा कांस्टेंट है तो यहाँ से जो प्रीवियस इक्वेशन है उसको मैं क्या लिख सकता हूँ, Q one plus Q two is equal to क्या लिख सकता हूँ, Q three plus Q four plus Q five. Very very important observation, यहाँ पे देखिएगा बहुत अच्छा ऑब्जर्वेशन हमें देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे किसी भी नोड के ऊपर जो इनकमिंग चार्ज है, यानी किसी भी नोड के ऊपर जितना इनकमिंग चार्ज होगा उतना ही क्या होगा दोस्त, आउटगोइंग चार्ज आपको मिलने वाला है, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो चार्ज है इसका क्या हो रहा है, सम हो रहा है। इट मीन्स दैट मैं ये लिख सकता हूँ कि जो KCL है, KCL express, KCL express law of Charge conservation, very very important, law of charge conservation. ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि KCL किस पे काम करता है, KVL किस पे काम करता है। तो KCL जो है क्या जस्टिफाई करता है आपका लॉ ऑफ जो चार्ज कंजर्वेशन है, KCL इसको आपको बताता है। सो रिमेंबर this. हाँ, तो KCL express the law of charge conservation. अभी यहाँ पे कंप्लीट नहीं हुआ, अभी और आपको सिखाऊंगा। अब यहाँ पे देखिए जो चार्ज होता है, चार्ज क्या होता है, Q equal to N E होता है ना। तो यहाँ पे वैल्यू रख दीजिएगा सबकी, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, N one E plus N two E, Q two का वैल्यू हो गया, Q3 का क्या हो जाएगा एन थ्री ई, और यहाँ पे N four E, E minus में क्यों, क्योंकि इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज कैसा होता है, निगेटिव, एन फाइव। अब यहाँ पे देखिए चार्ज तो सबके इलेक्ट्रॉन के ऊपर कांस्टेंट ही है, तो it means that यहाँ पे ई कांस्टेंट है तो मैं इसको क्या लिख सकता हूँ, N one N two is equal to N three plus N four plus N five. Very important observation again कि किसी भी नोड के ऊपर जो नंबर ऑफ इनकमिंग इलेक्ट्रॉन है ना, यानी कि जो इनकमिंग इलेक्ट्रॉन्स हैं आपके, इनकमिंग इलेक्ट्रॉन्स किसी भी नोड के ऊपर किसके इक्वल मिलेंगे, हमेशा आपको आउटगोइंग जो आपके इलेक्ट्रॉन्स है आउटगोइंग इलेक्ट्रॉन्स के इक्वल मिलेंगे। So this is your outgoing electrons. तो यहाँ पे देखिए KCL आपको कितनी सारी चीज़ों के बारे में जो इन्फॉर्मेशन है प्रोवाइड कराता है। अब यहाँ से फटाफट से डिस्कस करते हैं जो SSC JE में आपका क्वेश्चन पूछा गया है उसको डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे देखो SSC JE में क्वेश्चन आया है आपका SSC JE. तो यहाँ पे SSC JE का पहला क्वेश्चन ये आया है कि ये आपको इस तरीके से ब्रांचेस दिए गए हैं और यहाँ पे जो करंट की वैल्यू वो आपसे निकलवाया जा रहा है। सो ये कितना है आपको 5 एम्पियर दे रखा है और ये जो है आपका 3 एम्पियर दे रखा है आपका, सारी वैल्यूज एम्पियर में है ना। और यहाँ पे देखिए ये जो करंट है आपका ये आपका 8 एम्पियर है और ये जो है आपका 6 एम्पियर है और यहाँ से ये जो करंट है वो क्या है आपका आई। तो यहाँ से करंट I का वैल्यू पूछा गया। अब सिंपल देखो KCL क्या बताता है, incoming current is equal to outgoing current. अगर मैं यहाँ पे ध्यान से देखूं इस वाले पॉइंट को इस वाले पॉइंट को, तो ये एक ही तो है, एक सिंगल नोड है कि नहीं है, कोई अलग अलग है क्या, नहीं ना। तो ये आपका पॉइंट दोनों क्या है आपका एक ही पॉइंट है, यानी कि सिंगल नोड है और नोड के ऊपर इनकमिंग करंट हमेशा आउटगोइंग करंट के इक्वल होता है। बस अब यहाँ से हमारा सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे इनकमिंग करंट कौन सा है देखिए 5 3 और यहाँ से देखिए आई, ये क्या है सारे के सारे इनकमिंग करंट। आउटगोइंग करंट कौन सा आपके पास में 8 प्लस 6, ये हमारे आउटगोइंग करंट है। सो ये आपका 8 इससे कैंसिल आउट हो गया, तो हमारा जो करंट I है, आई का वैल्यू कितना आ गया 6 एम्पियर आ गया। ठीक है, बढ़िया, मजे आया, सही है सर नो, अच्छा लगा है कि नहीं लगा है? तो गाइस देखिए इसी तरीके के आप मशीन, पावर सिस्टम, मेजरमेंट है ना, अगर इनके कॉन्सेप्ट आप अपनी टिप पर लेना चाहते हैं तो गाइस यहाँ पे इस समय चल रहा है डबल वैलिडिटी ऑफर। तो आप SSC JE को अगर इस बार 100 डेज में पार करना चाहते हैं तो ELECTRICAL ENGINEERING के जो महापैक है आप इसको ज्वाइन कर लीजिएगा। ये जो डबल वैलिडिटी ऑफर है बहुत ही लिमिटेड समय के लिए है, अच्छा, वाई डबल यहाँ पे वाई महापैक, क्योंकि महापैक के अंदर SSC JE के साथ साथ जितने भी बैचेस हैं वो सब भी इंक्लूड है। प्लस यहाँ पे आपको टेस्ट सीरीज, ई बुक सब कुछ मिल जाएगा। प्री रिकॉर्डेड का सेक्शन, जीएस, जीके, रीजनिंग सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, अलग से कोई भी पैसा खर्च करने की जरूरत नहीं है। अगर आप टारगेटेड बैच लेते हैं नो इशू, उसको भी ले सकते हैं, लेकिन फिर आपको टेस्ट सीरीज अलग से मिलना लेना पड़ेगा ना, ई बुक्स आपको जो है वो नहीं मिलेगा वहाँ पर, तो ये सारी फैसिलिटीज़ नहीं मिल पाती है। अब देखिए यहाँ पे आपको ये जो चौदह हज़ार पे है ना, ये बिल्कुल नहीं करना है आपको। ELECTRICAL ENGINEERING और अंडर द माई गाइडेंस है ना, आपको यहाँ पे जो कोड यूज करना है वो कौन सा कोड यूज करना है, यहाँ पे आपको Y four three three code use करना है, वाई चार सौ तैंतीस कोड यूज करना है। तो आप देखिए, और ये जो कोड है वो मेरा कोड है, अगर आप मेरी गाइडेंस में प्रिपरेशन कर रहे हैं इलेक्ट्रिकल के लिए तो यही कोड यूज़ करना है। अगर आप यहाँ से ये कोई सा भी कोड यूज़ करते हैं तो आप मेरी गाइडेंस में नहीं आ पाएंगे। और यहाँ पे देखिए डबल वैलिडिटी में ये जो प्राइस है अभी आपका कितना, दो साल के लिए, पहले एक साल के लिए मिलता था, अभी दो साल के लिए। जैसे ही आप इसको अप्लाई करेंगे, मैजिक देखेंगे आप यहाँ पे, ये जो प्राइस है इमीडिएटली किस में कन्वर्ट हो जाएगा आपका, मात्र आपका ये वाला जो प्राइस है वो आपका कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, बत्तीस सौ रुपये में देखिए कन्वर्ट हो जाएगा, है ना। इतना जो कम प्राइस है इसी में आपको यहाँ पे जो कोर्स देखने को मिल जाएगा, बहुत ही अफोर्डेबल है। और अगर आप engineers adda का ऐप डाउनलोड करके इसको डाउनलोड करते हैं दोस्त, तो वहाँ पे और ज़्यादा आपको जो डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। तो याद रहे फॉर इलेक्ट्रिकल गाइडेंस आपको जो कोड यूज़ करना है वो वाई चार सौ तैंतीस ही यूज़ करना है। ओके गाइस, तो मज़ा आएगा पेड बैचेस में बहुत ज़्यादा। SSC JE के सिलेक्शन में आपके लिए मील का पत्थर साबित होगा सारे सब्जेक्ट के लिए, tech as well as non tech. Okay guys, तो मिलेंगे एक और नए सेशन में। अब ये जो सेशन है आपका ये वाला मॉर्निंग वाला, ये डेली रहेगा आपका SSC JE के लिए, जहां पे मैं आपको बहुत सारे अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट सिखाऊंगा दोस्त, ठीक है। चलिए तो मिलते हैं अगले सेशन में, till then tata, take care, bye bye. और अगर सेशन अच्छा लगा हो, कॉन्सेप्ट पसंद आया हो ना, तो प्लीज यार कमेंट करके बताना जरूर है ना, और लाइक और शेयर कर देना। Okay bye.